gosht ka achar banana सभी को मुश्किल लगता है। देखते ही कहते हैं कि इसे banana बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसे banana बहुत ही आसान है। तो चलिए आज की recipe में हम बनाते हैं goshtka achar. तो यहाँ पे मैंने ली है एक किलो गोश्त। तो गोश्त के ना यहाँ पे छोटे छोटे टुकड़े करके लेने हैं। आप चाहे तो गलाने के बाद भी कर सकते हैं या फिर गलाने के पहले अच्छे से नमक वाले पानी में इसे धो कर लीजिएगा। फिर हम लेंगे एक कुकर। कुकर में सारा गोश्त डाल कर लेंगे। तो ध्यान रखिए यहाँ पे ज़्यादा फैट वाला नहीं लेना है और हड्डी वाला यानी बोन वाला भी गोश्त नहीं लेना है। अब डालेंगे यहाँ पे एक चम्मच नमक। नमक के साथ यहाँ पे आधा चम्मच हल्दी भी डाल कर लेंगे। फिर उसी के साथ यहाँ पे डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। टेबल स्पून की बात करें तो यहाँ पे मैंने तीन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। इसे बनाने के लिए पंद्रह से बीस लहसुन के कलियाँ और डेढ़ इंच के करीब अदरक का टुकड़ा लिया था। अब डालेंगे यहाँ पे एक छोटा गिलास पानी। तो यहाँ पे पानी का इस्तेमाल हमें ज़्यादा नहीं करना है क्योंकि achar में पानी का यूज़ नहीं होता है और जो भी पानी है हमें इसे इसी में ख़त्म करने वाले हैं। तो अब कुकर की लिड लगाकर हम छः से सात सीटियाँ लेंगे। ध्यान रहे गोश्त हमारा ज़्यादा भी ओवर कुक नहीं होना चाहिए। मीट को ज़्यादा गलाने की वजह से ना इसके टुकड़े होने लगते हैं, हम जब आगे प्रोसेस करने लगते हैं, जो कि बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। अब हम गैस की फ्लेम चालू करेंगे। हाई फ्लेम पे हम यहाँ पे कुकर की पहली सीटी लेंगे और बाकी की सारी सीटियाँ लो फ्लेम पे लेंगे। तो देखिए जब तक हमारा गोश्त गलता है हम बाकी के मसाले की तैयारी करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे कुछ मसाले लिए हैं जिसे हमें भून कर लेना है हल्का सा। तीन टेबलस्पून यहाँ पे मैंने धनिया लिया है, तीन से चार लाल मिर्च ली है, एक चम्मच कलौंजी लिया है, डेढ़ चम्मच सौंफ लिया है और आधा चम्मच यहाँ पे मैंने मेथी दाने लिए हैं, डेढ़ चम्मच यहाँ पे राया लिया है और दो चम्मच यहाँ पे मैंने जीरा लिया है। अब इन सारी चीज़ों को हम गैस की फ्लेम लो पे रख के एक कढ़ाई रख के इसे भून कर लेंगे। एक से दो मिनट के अंदर ये अच्छे से भून कर होते हैं। तो इसे चम्मच में लेकर देखिए, हाथ में थोड़ा सा गर्म लगे तो आप इसे गैस की फ्लेम बंद कर दीजिए और इसे ठंडा होने के बाद मिक्सी जार में डालकर पीस कर लेना है। तो ज़्यादा फाइन पाउडर नहीं बनानी है और ज़्यादा दरदरा भी नहीं रखना है। दूसरी तरफ यहाँ पे गोश्त भी गल गया है, इसमें थोड़ा सा पानी बचा हुआ है, इसीलिए गैस की फ्लेम हाई पे रखेंगे और इसे पूरी तरह से पानी को सूखने देंगे। लेकिन उससे पहले कुकर पूरी तरह से ठंडा करना है, प्रेशर पूरी तरह से जाना चाहिए, फिर चेक करना है कि इसके अंदर कितना पानी बचा है, फिर वापस से उसे गैस के ऊपर रख देना है। तो यहाँ पे गोश्त के अंदर का पूरा पानी सूख गया है और अब दूसरी तरफ मैंने यहाँ पे कढ़ाई रख दी है और उसके अंदर मैंने एक कटोरी तेल डाल कर लिया है। तेल जैसे ही गर्म होता है, जो गोश्त हमने गला कर लिया है उसे इसमें डाल कर लेंगे। तेल अच्छे से गर्म होना चाहिए। तो यहाँ पे मैंने छोटी वाली कढ़ाई यूज़ की है, इसीलिए मैं यहाँ पे गोश्त को दो हिस्सों में फ्राई करने वाली हूँ। आप चाहे तो बड़ी कढ़ाई में एक ही टाइम में फ्राई कर सकते हैं। तो बस हल्का सा इसका कलर चेंज होना चाहिए, गोल्डन ब्राउन आना चाहिए हल्का सा, तब हम इसे निकाल कर लेंगे। तो गैस की फ्लेम हाई पे रख के ही इसे फ्राई करेंगे, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा तेल पिएंगे।
ये वाली प्रोसेस को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए। achar को लॉन्ग लास्टिंग रखने के लिए ये वाली प्रोसेस बहुत ही काम आती है। उसी के साथ ये खाने में बहुत ही मज़े का लगता है। चलिए अब इसे निकालते हैं और उसी के साथ दूसरी बैच को भी पूरी करते हैं इसी तरह से। अब इसी तरह से दूसरी बैच भी पूरी हो गई है। अब गैस की फ्लेम लो करेंगे और उसी तेल में हम यहाँ पे डालेंगे कुछ और चीज़ें। तो यहाँ पे मैंने 10 से 12 लहसुन की कलियाँ ली है और इसे मैंने एक में दो टुकड़े करके लिए हैं। आप चाहे तो पूरा ऐसे ही डाल सकते हैं। तीन से चार यहाँ पे लाल मिर्च लेनी है, सूखी हुई और बहुत सारा करी पत्ता डालना है। लाल मिर्च डालना यहाँ पे ऑप्शनल है क्योंकि हम लाल मिर्च पाउडर का भी यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए इसे ना लो फ्लेम पे ही थोड़ा सा भून कर लेना है, कलर चेंज नहीं होना चाहिए। आगे की प्रोसेस करते हुए ये अपने आप पक जाएंगे। तो अब यहाँ पे जो हमने मिक्सी जार में मसाला ग्राइंड करके लिया है ना, वो सारा मसाला इसमें डालेंगे। गैस की फ्लेम लो पे ही रखनी है, अच्छे से मिक्स करके लेंगे। परफेक्ट, मसाला अच्छे से मिक्स हो गया है। अब यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच काला नमक। आप चाहे तो साधारण नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन काला नमक डालने से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अब इसी के साथ यहाँ पे डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। अच्छे कलर के लिए डालना है तो यहाँ पे मैं दो चम्मच डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। जो मैंने मेजरमेंट लिया है वो एक किलो गोश्त का है, तो उस हिसाब से यहाँ पे मैंने दो चम्मच डाल कर ली हूँ। लाल मिर्च पाउडर डालते वक्त गैस की फ्लेम हमें बंद करनी है और इसे अच्छे से मिक्स करना है, नहीं तो लाल मिर्च पाउडर का कलर चेंज हो जाएगा। गोश्त डाल कर लेंगे आप। गोश्त डालते ही हमें गैस की फ्लेम लो पे रख देनी है और इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। अब हम इसमें डालेंगे नींबू का जूस। तो यहाँ पे मैंने 10 से 12 मीडियम साइज़ के नींबू लिए हैं, उसका जूस डालेंगे। तो यहाँ पे एक कटोरी नींबू का जूस है, जिसके वजह से achar में टेस्ट आता है, थोड़ा सा खट्टा लगने लगता है। अब इसे डालेंगे। नींबू का जूस डालने के बाद मिक्स करके उसे एक से डेढ़ मिनट के लिए पका कर लेंगे ताकि नींबू का achar हमारा ख़राब ना हो। तो अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ये और भी ज़्यादा गाढ़ा होने लगता है, तो उसी हिसाब से हमें यहाँ पे मेजरमेंट रखना है। अभी ये आपको पतला लग रहा है, लेकिन जब ये ठंडा हो जाएगा तो ये achar पूरी तरह से गाढ़ा लगने लगेगा। तो देखिए यहाँ पे achar ठंडा हो गया है, माशाल्लाह। ऊपर तेल भी निकल आया है। इसी तरह से हमें gosht ka achar बना कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने लिमिट में तेल डाला है। कोई कोई यहाँ पे पूरा गोश्त डूबने तक तेल डाल कर लेते हैं। आप इसे एक महीने तक फ्रिज में या फ्रिज के बाहर इसे स्टोर कर सकते हैं। खाने में बहुत ही अच्छा और मज़े का लगता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, recipe पसंद आई होगी तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और हाँ, साथ ही इस recipe को मेरे तरीके से ज़रूर से बनाकर देखिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले recipe के साथ। तो इसी तरह से खाना बनाते रहिए और खाते रहिए। जज़ाकल्लाहु खैरू।